अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आप घोड़े के बारे में जानना चाहेंगे जिसे horse कहा जाता है? तो हमारे साथ रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपके नॉलेज में इजाफा हो सके। अल्लाह ताला हमारा हामी व नासिर हो। जी हाँ, घोड़ा जो हमारे बहुत काम आता है। घोड़ा इन चंद जानवरों में से एक है जो हमारे बहुत काम आता है। ये हमारा सामान ढोता और मुसाफिरों को मंजिल तक पहुंचाता है। कदीम ज़माने में इसके बगैर जंग लड़ना दुश्वार होती थी। आज हम घोड़ों की दौड़ देखकर लुत्फ़ उठाते हैं। मुश्किल और दुश्वार तरीन इलाकों में सफ़र के लिए घोड़े ही काम आते हैं। घोड़ा एक खूबसूरत और बावकार जानवर है। मशीनें आ जाने के बाद घोड़े की अहमियत कम नहीं हुई। जी हाँ, सच तो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में घोड़ा एक जंगी हथियार था। इसलिए कुरान पाक की सूरतुल अनफाल की आयत 60 में मुसलमानों को हुक्म दिया गया है कि वो अपने घोड़े तैयार रखें ताकि कुफ़ारन से खौफज़दा रहें। गोया इन आयात में मुसलमानों को दिफाई तैयारियां मुकम्मल रखने का हुक्म दिया गया है। सूरत नहल आयत आठ में भी घोड़ा इसीलिए पैदा किया गया ताकि इंसान इस पर सवारी कर सके। तारीख, जी हाँ, तारीख बोलती है। पाँच छः हज़ार साल पहले एक एशियाई खाना बदोशों ने सबसे पहले जंगली घोड़ों को सिधा कर पालतू बनाया। घोड़े की 350 से ज़ायद नस्लें हैं जो रंग, कद, काठ, शक्ल सूरत में एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। गधा और Zebra घोड़े के करीबी रिश्तेदार हैं। अरे इतना बड़ा घोड़ा, जी हाँ, सैमसन दुनिया का सबसे बड़ा घोड़ा था जो 1846 में पैदा हुआ। ये बरतानिया की शायर नस्ल से ताल्लुक़ रखता था। सैमसन जवान होकर सात फुट ढाई इंच ऊंचा निकला। इसको सबसे वज़नी घोड़े का एजाज़ भी हासिल है।
जवानी में सैमसन का वज़न 1520 किलो तक पहुंच गया था, इसलिए इसको सबसे बड़ा घोड़ा कहा जाता था। दुनिया की सबसे लंबी दुम। जी हाँ, दुनिया की सबसे लंबी दुम घोड़े ही की थी। घोड़ा अपनी दुम से मक्खियां उड़ाने का काम लेता है, लेकिन दुम की मखसूस हरकत ही एक घोड़ा दूसरे को बताता है ताकि वो नाराज़ है या वो खुश। अमरीकी घोड़े चेनियक की 22 फुट लंबी दुम दुनिया की सबसे लंबी दुम थी। आइए आइए जी आइए, आइंस्टाइन से मिलिए। दुनिया के सब छोटे घोड़े का नाम आइंस्टाइन है। ये छोटे घोड़ों की नस्ल से ताल्लुक रखता है और सिर्फ एक फुट एक ऊंचाई है। इसका वज़न सिर्फ दो इशारिया सात किलो है। ना हैरत की बात, ये बरतानिया में एक ख़ानदान की मलकियत है। सख्त जान घोड़ा। तुर्कमानिस्तान में घोड़े की एक नस्ल अखाल तकी मिलती है। ये घोड़ा पहाड़ों या सहराओं में कई दिन तक कुछ खाए पिए बगैर सफ़र कर सकता है और बड़ा यही घोड़ा तुर्कमानिस्तान का कौमी निशान है। कद कितना है तुम्हारा? जी हाँ, घर दौड़ और माल बरदारी में काम आने वाले बड़े घोड़े छः फुट से ज़्यादा ऊंचे और एक हज़ार किलो तक वजनी होते हैं। घोड़े की एक ऊंचाई बस कमर तक नापी जाती है और नापने का पैमाना हाथ कहलाता है। ये एक हाथ चार इंच का होता है। छोटे घोड़े वो हैं जो तीन फुट तक ऊंचे और पचास किलो वजनी होते हैं। टाटू एक ऐसा छोटा घोड़ा है जो ज़्यादा से ज़्यादा चौदह हाथ ऊंचा होता है। तहकीक, जी हाँ, एक आम घोड़ा 25 से 30 साल तक जिंदा रहता है। बाज़ घोड़े 40 साल भी गुजारा जाते हैं। रिकॉर्ड के मुताबिक बरतानिया के एक घोड़े ओल्ड बिली ने तवील तरीन उम्र पाई। वो 1970 में पैदा हुआ और 1822 में मरा और इस तरह उसकी उम्र बासठ साल रही। मीन कि कुछ घोड़े 50 साल से भी ज़्यादा देर तक ज़िंदा रहते हैं। घोड़े का मजबूत जिस्म। जी हाँ, घोड़े का ढांचा 205 हड्डियों से मिलकर बनता है, यानी इंसान ढांचे से सिर्फ एक हड्डी कम। इंसान और घोड़े के ढांचे में इंसान की हड्डी का फ़र्क है, जिसे हंसली कहा जाता है। घोड़े में ये हड्डी नहीं होती। इसकी अगली टांगें बराह रास्त रीढ़ की हड्डी से जुड़ी होती हैं। अल्लाह ताला ने घोड़े के असाब, अज़लात, रेशे वगैरह बहुत मजबूत बनाए हैं।
क्या आप जानते हैं घोड़सवारी में एक बच्चा देती है? वो बच्चा पैदा होने के साथ एक घंटे के बाद भागने दौड़ने लगता है। इसलिए इसकी टांगें इतनी लंबी होती हैं कि वो झुककर घास नहीं खा सकता, इसलिए बैठकर खाता है। पाँच वर्ष का होते ही वो घुड़सवारी या माल बरदारी के काबिल हो जाता है। हाथी से भी बेहतर। जी हाँ, घोड़े की याददाश्त बहुत अच्छी होती है, हाथी से भी अच्छी। वो कभी इंसान के साथ तीन चार साल गुजार ले तो सारी उम्र उसे याद रखता है। ये मोटी मोटी आंखें, जी हाँ, दुनिया में खुशी का जितने भी जानवर पाए जाते हैं उसमें घोड़े की आंखें सबसे बड़ी हैं। उनके बाद इतनी बड़ी आंख सिर्फ शुतुरमुर्ग की है। हाँ, पित्ता, घोड़े में पित्ता नहीं होता। वजह यह है कि घोड़ा सब्जी खोर जानवर है और सिर्फ गोश्त खोर हैवानों को पित्ते की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो एक मादा सिफरा खारिज करके चिकनाई फैट हज़म करने में मदद देता है। हैरत कदा, घोड़े की नज़र इंसान से तेज़ होती है। फिर इसकी आंखें सर पर एक ऐसी जगह मौजूद होती है कि सर हिलाए बगैर आंखें पीछे दाएं बाएं देख लेता है। अगरचे घोड़ा बिल्कुल सामने और बिल्कुल पीछे का मंजर नहीं देख पाता। क्या आप जानते हैं कि घोड़ा कलर ब्लाइंड जानवर नहीं है? अलबत्ता वो जामनी रंग की अशिया देखने में दिक्कत महसूस करता है। घोड़ा और चश्मी नज़र रखता है, यानी दोनों आंखों से एक शय देखकर इसे पहचानता है। यही वजह कि कोई ख़ास शय घोड़े की एक आंख को दिखाई जाए तो वो अमूमन इसे पहचान नहीं पाता। कलर ब्लाइंड आंखों का एक मर्ज़ है जिसमें मरीज़ रंगों में फ़र्क नहीं कर पाता। जी हाँ, घोड़े के खुर दरअसल नाखून हैं ये। घोड़े के खुर होव्स दरअसल हमारे नाखून जैसे होते हैं और हर वक्त बढ़ते रहते हैं। तांगे वाले अपने घोड़ों के खुरों पर नाल ये इसलिए लगवाते हैं ताकि सख्त सड़क पर चलने से इन्हें नुकसान ना पहुंचे, लेकिन हर छः सात हफ्तों बाद नेल हटा कर खुर काटने पड़ते हैं ताकि घोड़ा तकलीफ़ में मुब्तला ना हो। ये खुर बहुत सख्त होते हैं।
चाल तो देखें। जी हाँ, घोड़ा चलने और भागने के चार अंदाज रखता है। अमूमी चाल, जब इसकी रफ्तार चार मील फ़ी घंटा होती है। दलकी चाल, जब इसकी रफ्तार आठ से बारह मील फ़ी घंटा होती है। पोया चाल, जब इसकी रफ्तार बारह से पंद्रह मील फ़ी घंटा होती है। सरपट दौड़ना, जब इसकी रफ्तार 25 से 30 मील फ़ी घंटा होती है। दौलती, जी हाँ, दौलती के बारे में तो आपने सुना ही होगा। खतरे का सामना हो तो घोड़ा अमूमन भाग जाता है, लेकिन मुकाबला करने पे आए तो दलेरी से दुश्मन के मुकाबिल आता है। गुस्से की हालत में घोड़े के पास नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वो दलत्ती मार सकता है। ये दलत्ती इतनी ज़ोर की होती है कि इंसान इससे मर भी सकता है। क्या आप जानते हैं कि अगर घोड़े के उठे हुए कान आगे की तरफ हैं तो इसका मतलब है कि वो मुतमईन है और खुशी की हालत में है। अगर घोड़े के कान पीछे गर्दन से लगे हैं तो और वो दांत निकाल कर दिखाए तो इसका मतलब है कि वो गुस्से में है। सर पर दौड़ते हुए घोड़ा पूरी रफ्तार से दौड़ता है। एक सेहतमंद घोड़ा मुख्तलिफ फासले तक पचपन मील फ़ी घंटा की रफ्तार से भाग लेता है। चीनी बाजी ले गए। जी हाँ, चीन में सबसे ज़्यादा इंसान ही नहीं बसते बल्कि घोड़ों की तादाद से भी सरे फहरिस्त है। वो घोड़ों की तादाद के लिहाज से भी सरे फहरिस्त है। वहाँ दस लाख घोड़े बसते हैं। दुनिया में घोड़ों की तादाद साठ लाख है। इतना बड़ा मुंह, जी हाँ, एक बालक घोड़े के मुंह में चालीस जबकि घोड़े के मुंह में छत्तीस दांत होते हैं। घोड़े का जबड़ा इतना बड़ा है कि दिमाग से भी ज़्यादा जगह घेरता है। पेट पूजा, एक बालक घोड़ा रोज़ाना ग्यारह किलो चारा खा जाता है। जंगल की हरी भरी घास घोड़े की मनपसंद खुराक है। घोड़ा चालीस लीटर पानी रोज़ाना पी जाता है। अरबी घोड़े की क्या बात है। घोड़ों की तमाम नस्लों में अरबी घोड़ा सबसे मशहूर है। अरब में इस्लाम का सूरज तलू हुआ तो मुसलमानों को कई गुना बड़ी ईरानी और रोमी सल्तनतों से टकराव हुआ। ये अरबी घोड़े ही थे जिस पर सवार होकर मुजाहिदीन ने ईरानी और रोमी फ़ौजों के छक्के छुड़ा दिए और हाथियों जैसे देहकल जानवरों को भी मैदान जंग से मार भगाया। आज भी अरबी घोड़ा अपनी ताकत, कुव्वत बर्दाश्त, खूबसूरती, तेज़ रफ्तारी और मजबूत बदन के बायस घोड़ों की तमाम नस्लों में मुमताज़ दर्जा रखता है।
घोड़े की नींद नींद लेने का अनोखा तरीका। घोड़ा बैठकर या खड़े खड़े सो जाता है। दरअसल अल्लाह ताला ने इसकी हड्डियों में अज़लात असाब का ऐसा निज़ाम रखा है कि तवील अरसे तक थकन का शिकार नहीं होता। ताहम घोड़े के लिए ज़रूरी है कि वो 24 घंटे में कम अज़ कम एक घंटा बैठ कर गहरी नींद ले। अगर कोई घोड़ा तीन चार दिन गहरी नींद ना ले, वो चलते चलते गिरता और सो जाता है। एक घोड़े का दिल चार किलो से भी ज़्यादा वजनी होता है। वो इतने बड़े दिल के सहारे ही अपना भारी भरकम बदन लिए तेज़ी से दौड़ता है। जी हाँ, घोड़े को इंसानी तारीख में एक अहम मकाम हासिल है। इसे इंसान का सबसे कदीम और वफादार साथी कहा जाता है। बेशुमार जंगें इस पर बैठ कर लड़ी गई हैं और दूर दराज के फासले इसी की मदद से तय किए गए हैं। आज बेपनाह तरक्की के बावजूद भी इस जानवर को बड़े ज़ौक़ शौक़ से पाला जाता है। इस जानवर की वफ़ादारी, दलेरी और कुर्बानी का जिक्र आपको दुनिया के हर अदब में मिलेगा। घोड़ा आज भी अपने कदीमी दोस्त इंसान की खिदमत जारी रखे हुए है। जी हाँ, ये है घोड़ा। उम्मीद है आपने स्टोरी को खूब इंजॉय किया होगा। अगर आप मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।